नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल हेल्दी प्रेगनेंसी में तो दोस्तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ पिरियेट्स के दोरान गलती से भी ना करें ये पांच काम दोस्तो पांच ऐसे काम जो पीडियेटिस के दोरान बिल्कुल भी नहीं करनी हैं क्योंकि आपके लिए बहुत बड़ी मुसीवत बन सकती हैं तो फ्रेंड्स इस वीडियो को सुरू से लास्ट तक जरूर देखें और अभी तक हमारा चैनल सस्क्राइब ना किये हैं तो प्लीज सस्क्राइब करें और साथ ही नोटिफिकेशन बेल को दवाना न भूलें ताकि आगे आने वाली नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे तो फ्रेंड्स वीडियो को सुरू करते हैं महिने के वो दिन महिला के लिए सबसे अलग दिन होती है जिस दिन पिरियेट होता है कुछ महिलाओं को पिरियेट के दोरान तेज दर्द सहना परता है और कुछ महिला को समानने लगता है पर हर महिला के periods के दवरान परिशान और बेचैन रहती हैं periods के दवरान महिलाओं के सरीर में कई तरह के हार्मोनल बदलाब होते हैं ऐसे में महिला को अपने खान पान पर बहुत सी बातों का ध्यान रखना परता है ये ऐसे पांच काम जो भूल कर भी ना करें Friends, सबसे पहला काम है, period के दोरान महिला को ऐसा कभी नहीं सोचना चाहिए कि आप period के दोरान, इस दोरान भी गर्वती होने के पूरी समभाबना रहती हैं, दुसरा है खान पान, आप period के समय, अगर खाना छोडते हैं, खतारनाक हो सकता है, आपको याद रखनी की जरूरत है कि इस दोरान महिला के सरीर काफी कमजोर पर जाते हैं ऐसे में खाना छोड़ना भारी पर सकता है कोर्सिस करे कि आप जो कुछ भी खाएं वह पोस्टिक हैं और थोरा-थोरा खाते रहें तीसरा आपको बता देता हूँ कि आप पिरियेट के दोरान सारीरिक स्रम से बचें अगर पिरियेट के दोरान आपको तेज दर्द होता है या फिर पीठ में अकरन आ जाता है तो आप सारीरिक परिस्रम जादा ना करें और उसको करने से भी बचें वरना आपके सरीर का दर्द और अधिक बढ़ सकता है चोथा है नेपकुइन को लेकर लापर भाही पिरियेट्स के दोरान ये बहुत जरूरी होता है कि आप हर दो या तीन घंटे पर सेनेट्री नेपकीट बदलती रहें इससे आप संकर्मन से बची रहेंगे और साथ ही दुरगंध की भी समस नहीं होगी पाँचवा है बहुत तंग कपरे पहनना पिरियेट्स के दोरान बहुत तंग कपरे पहनना सही नहीं है इसलिए ऐसे कपरे पहने जिससे आपको आराम महसूस हो वरना चिर्चिरापन होने का संभाब ना बढ़ जात तो दोस्तो ये पाँच उपाएं ऐसे थे जिन्हें आप अपने पिरियेट के दोरान नहीं करनी हैं तो फ्रेंड्स यह जनकारी आपको कैसी लगी कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करना ना भूले और साथ ही हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ना किये हैं तो तुरंद सस्क्राइब कर ले और बेल के आइकन को दवाना ना भूले ताकि आगे आने वाली नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे